Hello dear students of BSc part third. Dear students, Zoology में हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ कल्चर्स पढ़ रहे हैं। उसमें हमने वर्मी कल्चर पढ़ा था, सेरीकल्चर हमने पढ़ा था और आज हम पढ़ने जा रहे हैं apiculture. सबसे पहले हम देखते हैं कि apiculture का मीनिंग क्या होता है। Apiculture होता है जो मधुमक्खियाँ होती हैं, हम सबने सुन रखा है इसका नाम, मधुमक्खियाँ हम सब जानते हैं, मधुमक्खी हनी बीज। तो मधुमक्खियों का पालन करना apiculture कहलाता है। और उनका पालन हम क्यों करते हैं? क्योंकि हमें उनसे अनेक प्रोडक्ट्स हम गेन करते हैं, अनेक उत्पाद हमें प्राप्त होते हैं, इसलिए हम उनका कल्चर करते हैं। उनका जो कल्चर होता है वो आर्टिफिशियल यानी कृत्रिम रूप से भी हो सकता है और नेचुरल प्राकृतिक रूप से भी हो सकता है। नेचुरल तरीका जो है वो तो हम देखते ही हैं, कहीं भी पेड़ पे हनी बी का हाइव होता है, छाता लगा होता है, बड़ी बड़ी जो बिल्डिंग्स होती हैं उनमें इनका हाइव हमें देखने को मिलता है। तो ये तो होता है नेचुरल इसका मेथड कि नेचुरल तरीके से प्राकृतिक रूप से कैसे apiculture होता है, वो खुद ह्यूमन बींग्स के द्वारा नहीं किया जाता। और कृत्रिम जो आ, होता है apiculture, उसमें मनुष्य बड़े स्केल पर, लार्ज स्केल पर हनी बीज का कल्चर करता है, जिसे हम apiculture कहते हैं। वो लार्ज स्केल पर होता है क्योंकि उसको डिफरेंट प्रोडक्ट्स प्राप्त करने होते हैं, तो वो उसका कमर्शियलाइजेशन होता है अगर हम कृत्रिम रूप से apiculture करते हैं तो। अब हम बात करते हैं कि apiculture से हमें कौन-कौन से प्रोडक्ट्स प्राप्त होते हैं। तो सबसे पहला तो जो मुख्य उद्देश्य होता है apiculture का, वो होता है शहद को प्राप्त करना, प्रोडक्शन ऑफ हनी, हनी को प्राप्त करना। फिर दूसरा इसके जो एसेसरी प्रोडक्ट्स हैं वो बीज वैक्स होती है, बी वीनम होता है, प्रोपोलिस होता है। प्रोपोलिस एक रेजिन जैसा पदार्थ होता है जो हनी बीज को अपना नेस्ट बिल्डिंग के लिए उसकी रिक्वायरमेंट होती है और ह्यूमंस के लिए वो एक मेडिसिन की तरह कार्य करता है, एंटी इन्फ्लेमेटरी भी वो होता है। इस तरह से डिफरेंट मेडिसिन्स में उसको यूज किया जाता है। अभी मैंने बात की बी वीनम की। बी वीनम जो है वो रूमेटॉइड आर्थराइटिस के लिए उसका उपयोग किया जाता है।
और ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, ये कॉलेज लेक्चरर की एग्ज़ाम में भी पूछा गया क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा प्रोडक्ट रूमेटॉइड आर्थराइटिस के लिए यूज किया जाता है, तो वो बी वीनम होता है। <clears throat> इस तरह से ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है। अब हम बात करते हैं एक बी यार्ड एक टर्म है वो भी पूछी जा सकती है कि बी यार्ड, जैसा कि आप स्क्रीन पर भी देख रहे हैं, बी यार्ड एक जगह का कॉलोनी का नाम है जहाँ पर हनी बीज को रखा जाता है। और ये आपको स्क्रीन पर ये फ़ोटोज़ भी दिख रहे हैं आपको apiculture की, जहाँ शहद आपको लगा हुआ दिख रहा है, मक्खी मधुमक्खियों का छाता आपको दिख रहा है, हाइव आपको दिख रहा है, इनका नेस्ट आपको दिख रहा है। अब हम बात करते हैं apiculture में चूँकि इंसेक्ट्स को यूज़ किया जाता है और वो इंसेक्ट हनी बी होता है। अब हनी बी का हम इसका जो क्लासिफिकेशन है, इसकी पोजीशन क्या होती है, कौन से फाइलम में आता है, किसमें ये आता है, क्या इसकी क्लास होती है, तो सिस्टमेटिक पोजीशन इसकी होती है <coughs> सॉरी, किंगडम इसका एनिमेलिया है, फाइलम आर्थ्रोपोडा, जैसा कि आप जानते हैं सभी इंसेक्ट्स आर्थ्रोपोडा में शामिल किए जाते हैं क्योंकि उनके जॉइंटेड लेग्स होते हैं, जॉइंटेड उनके अपेंडेजेस होते हैं। क्लास इसकी इंसेक्टा है, ऑर्डर हाइमेनोप्टेरा है, फैमिली एपिडी, जीनस एपिस और स्पीशीज मेलिफेरा। स्पीशीज अलग अलग हो सकते हैं। अभी अपन डिफरेंट स्पीशीज जो इसकी इंपॉर्टेंट डिफरेंट स्पीशीज हैं उनके बारे में अभी बात भी करने वाले हैं। जीनस है एपिस और स्पीशीज मेलिफेरा इंडिका भी हो सकती है, डॉर्सेटा भी हो सकती है। तो इस तरह से इसकी डिफरेंट स्पीशीज होती हैं, डिफरेंट उनकी क्वालिटीज़ होती हैं। तो इस तरह से इसका जो साइंटिफिक नेम है वो एपिस मेलिफेरा या फिर एपिस इंडिका, एपिस डॉर्सेटा, वो स्पीशीज़ के अकॉर्डिंग इसका डिफरेंट डिफरेंट नेम हम बता सकते हैं। अब हम पढ़ते हैं स्पीशीज़ ऑफ हनी बीज के बारे में। हनी बीज की जो डिफरेंट स्पीशीज़ हैं, ऐसे तो कई स्पीशीज़ हैं, लेकिन हम चार इम्पॉर्टेंट स्पीशीज़ के बारे में यहाँ हम पढ़ेंगे क्योंकि इसका जो आर्टिफिशियल apiculture किया जाता है उसमें भी इनमें से दो स्पीशीज़ का ज़्यादा यूज किया जाता है। सबसे पहले हम देखते हैं एपिस डॉर्सेटा। एक बात मैं आपको यहाँ नोट करवाऊँ, ये जो चारों स्पीशीज़ हम पढ़ने जा रहे हैं ये चारों एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, competitive examination point of view से भी ये इंपॉर्टेंट है। एपिस डॉर्सेटा, इसको हम सामान्य <laughs> भाषा में रॉक बी भी कहते हैं और ये जो इसका कॉमन नेम है वो भी आपको ध्यान होना चाहिए।
ये जो बी होती है ये सबसे बड़ी, लार्जेस्ट, सबसे बड़ी बी होती है। इसका जो साइज़ होता है वो जो और हम स्पीशीज़ पढ़ने वाले हैं उनमें से सबसे बड़ा साइज़ एपिस डॉर्सेटा का ही होता है। आपको पिक्चर थोड़ा सा क्लियर नहीं दिख रहा है, बट आप थोड़ा सा कंपैरिजन अगर करें तो इसका जो साइज़ है ये है एपिस डॉर्सेटा, इसका जो साइज़ है वो इसका बड़ा साइज़ है। और ये अपना जो नेस्ट बनाती हैं <coughs> वो भी बड़ी साइज का ही बनाती हैं। हम इसको सामान्य भाषा में बड़ी वाली मधुमक्खी भी कहते हैं। आपने सुना होगा अक्सर फैमिलीज़ में बड़ी वाली मधुमक्खी। और इसका जो हाइव होता है, नेस्ट होता है, वो भी बहुत बड़ा होता है। बिल्डिंग्स पर भी होता है, रॉक्स पर भी होता है और ट्रीज़ पर भी ये बनाती हैं और इसकी कॉलोनी भी बहुत बड़ी होती है। और चूँकि इसका साइज़ भी बड़ा होता है तो ये जो हनी का प्रोडक्शन होता है इसके द्वारा वो भी बहुत अधिक मात्रा में होता है। लेकिन इसको डोमेस्टिकेट करना मीन्स इसका कल्चर करना डिफ़िकल्ट होता है क्योंकि ये थोड़ी एग्रेसिव होती है। सेकंड जो स्पीशीज़ है वो है Apis cerana indica. Apis cerana indica, इसे हम कहीं-कहीं आपको मोस्टली तो आपको एपिस इंडिका लिखा हुआ मिलेगा, लेकिन कहीं-कहीं आपको एपिस सेरेना भी लिखा हुआ मिल सकता है। तो ये एपिस इंडिका एक ही बात होती है, इसे हम इंडियन बी भी कहते हैं। और ये जो बी है वो मीडियम साइज़ की होती है और इसके द्वारा अधिकतर apiculture किया जाता है। इसके द्वारा राजस्थान में भी apiculture में ये यूज में ली जाती है और आपको ये देखने को भी मिल सकती है। और यह ज़्यादा एग्रेसिव भी नहीं होती है और इसको हम डोमेस्टिकेट यानी इसका कल्चर भी कर सकते हैं। थर्ड जो स्पीसीज है वो है एपिस फ्लोरिया। इसको सामान्य भाषा में हम लिटिल बी भी कहते हैं क्योंकि इसका साइज छोटा होता है, इसलिए इसको लिटिल बी भी कहते हैं। इनका जो कॉमन नेम है वो भी आपको ज़रूर याद करना है। और इसके द्वारा जो हनी का प्रोडक्शन है वो पुअर क्वालिटी का होता है, या हम यूँ कह सकते हैं इसका हनी प्रोडक्शन इसके द्वारा कम होता है क्योंकि ये इसका साइज भी छोटा होता है। नेक्स्ट फोर्थ है एपिस मेलीफेरा। ये भी एक इंपॉर्टेंट हनी बी होती है, इसे हम यूरोपियन बी भी कहते हैं। और यूरोपियन मीन्स केवल ये यूरोप में ही नहीं, ये अपने एशिया में, इंडिया में, राजस्थान में भी पाई जाती है। और ये कुछ कुछ <laughs> जो एपिस इंडिका हमने पढ़ी है उसके जैसी हमें दिखती है और इसका साइज़ भी मीडियम साइज़ इसका होता है और इसको डोमेस्टिकेट भी किया जा सकता है। इसका, इसके द्वारा हनी कल्चर करके प्राप्त किया जा सकता है। Rajasthan में भी apiculture इसके द्वारा होता है। <clears throat> तो मुख्यतः apiculture में Apis mellifera and Apis indica का उपयोग किया जाता है क्योंकि ये ज़्यादा एग्रेसिव नहीं होती, फेरोसियस नहीं होती और इजी टू डोमेस्टिकेट होती हैं। अब हम बात करते हैं बी कॉलोनी के बारे में <clears throat> क्योंकि हम ये जानते हैं कि हनी बी एक सोशल इंसेक्ट होती है। सोशल मीन्स सामाजिक, एक तरह से समाज के रूप में रहने वाली। अब समाज को हम इन अगर हम बात करें समा, इनके समाज की तो इसमें तीन तरह की बीज होती हैं और वो तीनों तरह की बीज एक साथ रहती हैं, लेकिन उनका जो फंक्शन होता है, उनका कार्य होता है, वो अलग-अलग उनका होता है। वो एक कॉलोनी के रूप में रहती हैं, इसीलिए इसको सोशल इंसेक्ट कहा जाता है क्योंकि वो एक कॉलोनी के रूप में एक साथ रहती हैं। एक कॉलोनी में लगभग fifty to sixty thousand insect honey bees एक कॉलोनी में रहते हैं। और ये जो कॉलोनी है इसमें तीन प्रकार की हनी बीज पाई जाती हैं। आपने सुना भी होगा, बड़ों से भी आपने सुना होगा कि हनी बीज में एक तो रानी मधुमक्खी होती है और एक <coughs> वर्कर होता है और ड्रोन, ड्रोन नर मधुमक्खी होती है और वर्कर ये कार्य करने वाली मधुमक्खी होती है जो कॉलोनी का सारा काम इसके द्वारा किया जाता है, सारा कार्य इसके द्वारा किया जाता है। और जो इसकी रानी, रानी मधुमक्खी होती है वो सबसे इम्पॉर्टेंट होती है। हालाँकि इम्पॉर्टेंट तो अपने अपनी जगह सभी हैं, लेकिन इसको सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जाती है। इनके अगर हम साइज़ की बात करें तो जो क्वीन है, जो रानी मधुमक्खी है, वह सबसे बड़ी होती है और वो ही केवल फर्टाइल फीमेल होती है कॉलोनी के अंदर। फर्टाइल मीन्स रिप्रोडक्शन करने की एबिलिटी उसी में ही होती है और सबसे बड़ी साइज भी इसकी होती है। इसमें कोई वैक्स ग्लैंड भी नहीं पाई जाती और इसकी जो लाइफ, इसका लाइफ स्पैन है वो है तीन चार साल तक ये जीवित रहती है। अगर एक कॉलोनी में <clears throat> over production हो रहा है, अगर ज़्यादा इंसेक्ट्स हो गए हैं तो जो क्वीन है वो अपने साथ और इंसेक्ट्स को लेकर के दूसरा जो हाइव है वो भी बना सकती है, दूसरा नेस्ट भी बना सकती है। और क्वीन का <clears throat> जो कार्य है वो ये है कि ये रिप्रोडक्शन करती है, ये एग लेइंग करती है, अंडे देने का कार्य करती है। और इसके जो अंडे देने की रेट है वो भी 1500 से 2000 पर डे, एक दिन में ये 1500 से 2000 अंडे दे सकती है। कॉलोनी में रिप्रोडक्शन करने का काम केवल, अंडे देने का काम केवल रानी मधुमक्खी के द्वारा ही किया जाता है, इसके अलावा ये और कोई कार्य नहीं करती है। तो इस तरह से इन तीनों में से आप रानी मधुमक्खी को आराम से पहचान सकते हैं। दूसरी जो मक्खी है वो है ड्रोन। ड्रोन हम जो नर मक्खी है उसको हम ड्रोन कहते हैं। नर जो मधुमक्खी है उसे हम ड्रोन के नाम से जानते हैं। और ये जो ड्रोन है ये लगभग साठ दिन की इनकी लाइफ होती है। ये है ड्रोन। और इनमें स्टिंग और वैक्स ग्लैंड इनमें एब्सेंट होते हैं। स्टिंग मीन्स डंक इनका जो होता है उसे हम स्टिंग कहते हैं। ये डंक नहीं मारते हैं और इनका जो डंक होता है मधुमक्खी का वो पोस्ट, इनके पोस्टीरियर एंड पर प्रेजेंट होता है, यहाँ प्रेजेंट होता है। कभी भी माउथ में माउथ के द्वारा ये डंक नहीं मारते हैं। और एक और इम्पॉर्टेंट ड्रोन का फीचर होता है कि ये अनफर्टिलाइज्ड एग के द्वारा इनका विकास होता है। अनफर्टिलाइज्ड एग, जो अंडे निषेचित नहीं होते, और हम ये जानते हैं कि अगर अंडा निषेचित नहीं हुआ है तो उनमें गुणसूत्रों का नंबर भी आधा ही रहता है, मीन्स एक सेट ऑफ क्रोमोसोम्स ही इनमें पाया जाता है। और यह हम यूँ कह सकते हैं कि इनमें गुणसूत्र ओनली एन नंबर ऑफ गुणसूत्र इनमें प्रेजेंट होते हैं, टू एन नहीं होते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये भी एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। ड्रोन और आपके ऑप्शंस में मिल जाएगा N, two N, three N, four N, तो आपको राइट जो आंसर है वो है N, means haploid number of chromosomes are present in drone. नर मधुमक्खी में के गुणसूत्र अर्ध गुणसूत्र या आधे गुणसूत्र या केवल एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स ही प्रेजेंट होते हैं, क्योंकि ये अनफर्टिलाइज्ड एग के द्वारा इनका विकास होता है। ये भी एक क्वेश्चन बन सकता है कि ड्रोन का विकास कैसे होता है, अनफर्टिलाइज्ड एग से या फिर फर्टिलाइज्ड एग से या फिर नन ऑफ अबव, ऐसे क्वेश्चन बन सकता है।
और ये जो ड्रोन है इसका कार्य होता है केवल जो फीमेल होती है, फीमेल मीन्स जो क्वीन है, केवल उसको फर्टिलाइज्ड करना, उसके एग्स को फर्टिलाइज्ड करना ही इसका कार्य होता है और कोई कार्य ये नहीं करते हैं। उसके बाद इनकी डेथ भी हो जाती है। फिर थर्ड जो मेंबर है कॉलोनी का उसकी हम बात करते हैं, वो है worker bee. Worker bee worker कार्य करने वाले, कॉलोनी का जो कार्य किया जाता है वो वर्कर बी के द्वारा किया जाता है। आ, सारा जो उसका कार्य है पोलन कलेक्ट करना, नेस्ट की रक्षा करना, जो छोटे लार्वा होते हैं, एग्स होते हैं, उनकी रक्षा करना, नेस्ट की रक्षा करना, और ये सब कार्य वर्कर के ही होते हैं। वर्कर की एक विशेषता होती है कि इनमें जो इनके हाइंड लेग्स होती हैं उनमें पोलन बास्केट प्रेजेंट होती है और उस पोलन बास्केट का कार्य होता है पोलन का कलेक्शन करना, पोलन पोलन को स्टोर करना। जब ये पोलन लेते हैं फ्लावर से, उसको पोलन बास्केट के अंदर ही कलेक्ट किया जाता है। तो इसके लिए इनमें पोलन बास्केट होती है। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है कि पोलन बास्केट किसमें प्रेजेंट होती है, वर्कर में, क्वीन में, ड्रोन में या फिर किसी में भी नहीं। तो वर्कर में पोलन बास्केट प्रेजेंट होती है। एक और इंपॉर्टेंट इनका फीचर ये है कि <clears throat> जो वर्कर बी होती है वो अपनी लाइफ स्पेन के अकॉर्डिंग, अपने उम्र के अकॉर्डिंग, अपने दिनों के अकॉर्डिंग ये कार्य करते हैं। जैसे वन टू फोर्टीन्थ डे तक ये ये आपकी स्क्रीन पे भी ये दिया हुआ है, इसको आप देख के नोट्स भी बना सकते हैं। वन टू फोर्टीन डेज तक ये हाइव का कार्य करते हैं, उसको लार्वा को फीडिंग करने का कार्य करते हैं। फोर्टीन टू ट्वेंटी डेज़ तक ये <clears throat> जो हाइव इसका नेस्ट है उसकी एंट्रेंस को गार्ड करते हैं और twenty one to thirty five days तक ये फिर नेक्टर एंड पोलन कलेक्शन का कार्य करते हैं। तो इस तरह से डियर स्टूडेंट्स हमने आज जो apiculture है उसका एक जस्ट एक इंट्रोडक्शन पढ़ा है, हनी बीज की डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज़ के बारे में पढ़ा है, उसकी सिस्टमेटिक पोजीशन पढ़ी है और जो इसकी तीनों चारों स्पीशीज़ हैं और जो इसकी कॉलोनी के तीनों मेंबर हैं, क्वीन, ड्रोन और वर्कर भी, और इसकी चारों स्पीशीज़ हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इनके जो साधारण नाम हैं, इनका कार्य और इनमें नंबर ऑफ़ क्रोमोसोम्स, ये सारा इम्पोर्टेंट है, इसको आप ध्यान में रखें अभी के लिए भी और बाद के आपके आगे के लिए भी, आगे के एग्जाम्स के लिए भी ये इम्पोर्टेंट है। तो डियर स्टूडेंट्स आज के लिए इतना काफ़ी है। Thank you.